Hello and welcome to my YouTube channel Asset Guide. आज के इस वीडियो में मैं आपको एक स्पेशल इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूं, क्योंकि अभी एक नई मूवी आने वाली है जिसका नाम है The Deception Queen. ये मूवी अभी इन प्रोसेस है, यानी कि बनाई जा रही है। और इस मूवी को यहाँ पर जिक्र करना इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि Deception Queen का मतलब होता है धोखे की रानी, और इस मूवी का जो कंसेप्ट लिया गया है वो dr ruja ignatova से लिया गया है। और इस मूवी को जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो है प्रीमियर स्टूडियो, और प्रीमियर स्टूडियो को सपोर्ट कर रहे हैं यहाँ पर बल्गारियन नेशनल फिल्म सेंटर। और इसी काम के लिए Bulgarian national film centre Premiere studio को लगभग 2,75,500 यूरो की एक सपोर्ट कर रहे हैं, आर्थिक सपोर्ट। तो ये डॉक्यूमेंट्री बेस्ड फिल्म है जिसमें बताया गया है कि किस तरीके से dr ruja ignatova ने फ्रॉड किया है, ये सारी जानकारी वो यहाँ पर दे रहे हैं। तो आज हम अपनी इस न्यूज़ को वेरीफाई करेंगे। तो ये न्यूज़ आई है सिनो सिने यूरोपा में पब्लिश हुई है न्यूज़, और ये 9 फरवरी को पब्लिश हुई थी। तो चलिए न्यूज़ को देखते हैं और क्या उसमें कहा गया है, क्या इसकी कहानी रहेगी, बहुत सारी चीज़ें आज हम यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर हम आ गए हैं सिने यूरोपा के ऑफिशियल वेबसाइट पर, आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको डिटेल दिखा देता हूँ। प्रोडक्शन फंडिंग बल्गारिया, और यहाँ बल्गारियन डॉक्यूमेंट्री है the deception queen currently in production, यानी कि जो मूवी का नाम है The Deception Queen, ये अभी बन रही है। और यहाँ पर आप डेट भी देख सकते हैं, 9 फरवरी 2022 को ये न्यूज़ यहाँ पर पब्लिश हुई है। और यहाँ पर जो दो चेहरे आपके सामने हैं आप देख सकते हैं, ल्यूचेजर अब्रामोव और दिमितर स्टायनोविच, ये दो नाम हैं। Project race and get rich quick scam one coin promoted as crypto currency by a Bulgarian based offshore company. तो यहाँ पर इन दोनों का नाम है। ये जो है इसी तरीके के गेट मतलब जल्दी से अमीर होने वाली जो स्कीम है वन कॉइन, उससे रिलेटेड ये एक ऑफशोर कंपनी है। ये सब चीज़ें यहाँ पर बता रहे हैं कि इन्होंने अपना कंसेप्ट इस प्रोजेक्ट से लिया है। आगे देखते हैं, यहाँ पर हम वेरीफाई करते हैं अपनी और दूसरी चीज़ों को जो हमने बताई थी कि ये दो तो हैं इस डायरेक्टर हैं, स्क्रीन राइटर हैं ल्यूचेजर अब अब्रामोव और दिमितर स्टाइनोविच। तो ये दो तो आदमी हो गए, इनके नाम भी थोड़े अजीब तरीके के रहते हैं। और यहाँ पर शूटिंग देयर नेक्स्ट फिल्म, ये अपनी नेक्स्ट फिल्म की शूटिंग जो है कर रहे हैं। और फिल्म का नाम है the deception queen, which aims to blow the lid offshore behind the one coin Ponzi scheme initiated by Bulgarian born lawyer and fraudster Ruja Ignatova. तो ये भी यहाँ पर ruja ignatova को फ्रॉड बताने की कोशिश कर रहे हैं, जो 2017 में डिसअपियर हो गई थी। और डिसअपियर होने का कारण ये था कि यूएस ने dr ruja ignatova के अगेंस्ट अरेस्ट वारंट जो है इशू कर दिया था। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि ये प्रीमियर स्टूडियो के द्वारा जो है, प्रीमियर स्टूडियो इसको लॉन्च कर रहे हैं, मूवी बना रहे हैं, और ये सपोर्ट की जा रही है बल, Bulgarian film national film centre के द्वारा। और यहाँ पर जो इनकी एस्टिमेटेड सपोर्ट ये कर रहे हैं वो 2,75,500 यूरो की यहाँ पर है। अब हम इसमें नीचे देख लेते हैं जो कि मेन हमारा टॉपिक है। The highly educated entrepreneur Ignatova who promise to Make the world rich through a revolutionary crypto currency was living a glamorous life that attract. ये कह रहे हैं कि ruja ignatova एक पढ़ी लिखी बिजनेसमैन थी, जिन्हों बिजनेस वुमेन थी, जिन्होंने अपने वेल एजुकेटेड जो सिस्टम था, वेल रिच फैमिली थी, इनकी बैकग्राउंड था, उसके बेसिस पर इन्होंने ग्लैमरस लाइफ ये जी रही थी, उसके बेसिस पर काफ़ी लोगों को अट्रैक्ट किया। उन्होंने जो है वन कॉइन में प्रोजेक्ट लगाया और इस लेडी ने लगभग 3.6 मिलियन लोग विक्टिम जो है बनाए, उनसे पैसा लिया और ग्रीड, डिफिट, फ्रॉड ये सब किया। इसके बाद पाँच मिलियन ग्लोबल, पाँच मिलियन डॉलर का ग्लोबल स्कैम किया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और since then OneCoin has been subject of a number of investigation, और तब से जो है वन कॉइन पर बहुत सारे इन्वेस्टिगेशन हो रहे हैं। और ये कह रहे हैं कि the deception queen is being prepared as the first educational first actual documentary on the case, और The Deception Queen जो है इनकी पहली डॉक्यूमेंट्री होने वाली है। Beginning and digging into the fact, ये फैक्ट भी ला रहे हैं यहाँ पर, very source such as the central office of the OneCoin company in Bulgaria. तो देखते हैं ये मूवी आएगी, जब रिलीज होगी तो इसकी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी कि क्या इन्होंने फैक्ट दिखाए हैं, क्या सारी चीज़ें की हैं। बाकी आप यहाँ पर सारी चीज़ें देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और इसके अंदर, इस मूवी के अंदर यहाँ पर ये कह रहे हैं कि कुछ यूनिक फुटेज भी इन्होंने ली गई हैं, Ignatova and OneCoin many unpublished audio recording, और यहाँ पर कुछ ऑडियो रिकॉर्डिंग भी दिखाई जाएंगी, interviews with CEO of OneCoin, और ये वन कॉइन के फर्स्ट सीईओ का यानी ruja ignatova का इंटरव्यू भी यहाँ पर इंक्लूड करेंगे। तो देखिए क्या होता है, काफ़ी अमेजिंग इन्होंने लिख रखा है यहाँ पर, और जब मूवी आएगी तो देखेंगे कि क्या फैक्ट और क्या चीज़ें हैं। इसके साथ साथ इन्होंने कुछ बीबीसी का भी जिक्र किया है, यानी कि इनकी सपोर्ट जो है बीबीसी की तरफ से भी है, कुछ फैक्ट उनके पास भी है, उन्होंने एक बार इंटरव्यू किया था, तो वो सारी चीज़ें भी यहाँ पर आएंगी। तो यही थी पूरी न्यूज़ जिसमें हमने देखा The Deception Queen का एनालिसिस। और मैं अब आपके ऊपर ये चीज़ें छोड़ता हूँ कि आप इसको किस तरीके से लेते हैं, आप कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगा जो कि बिटकॉइन से रिलेट करता है वन कॉइन। तो बिटकॉइन क्या है? बिटकॉइन एक कोडिंग तो है, एक कोड के अलावा तो कुछ नहीं है, यानी कि एक डिजिटल कोड है जो वैलेट में स्टोर होता है, एक वैलेट से दूसरे वैलेट में ट्रांसफ़र करते हैं, ट्रांजैक्शन का कुछ चार्ज लगता है जिससे माइनिंग वगैरह होती है, ये सारी ये सारी चीज़ें हैं, कंसेप्ट चलता है, काम करता है। लेकिन वहाँ पर कौन कितना बिटकॉइन किसको भेज रहा है ये हम नहीं कह सकते, कोई किसी को इलीगल फंडिंग कर रहा है ये भी हम ट्रैक नहीं कर सकते। तो उस चीज़ को यहाँ पर जो है कम किया गया है, ख़त्म किया गया है केवाईसी इंट्रोड्यूस करके, यानी कि आप इसको इलीगल तरीके से यूज़ नहीं कर सकते, अगर करेंगे तो आप वहाँ पर जो है पकड़े जाएंगे, आप शिकंजे में आ जाएंगे। तो ये इसका जो है बेनिफिट है। दूसरा ये है कि बिटकॉइन की कोई बैकबोन नहीं है, यानी कि कुछ बैक सपोर्ट नहीं है। बिन बिटकॉइन को आप अगर बिटकॉइन का प्राइस बढ़ रहा है तो कह नहीं सकते कि कब वो डाउन हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर जिनके पास ज़्यादा बिटकॉइन है वही इस गेम को प्ले करते हैं। जब से बड़ी-बड़ी कंपनी जैसे टेस्ला आई है तो टेस्ला ने जैसे ही वन कॉइन बिटकॉइन को ख़रीदा था उस टाइम पर रेट गए थे लगभग 50-60 लाख के आसपास हो गए थे। लोग सोच रहे थे कि 1 करोड़ जाएगा, तो काफ़ी लोगों ने 50 लाख पर बिटकॉइन खरीद लिया। लेकिन आज की डेट में क्या हुआ, बिटकॉइन डाउन हो गया।
और अभी लगातार डाउन ही हो रहा है, 30-40 लाख के आसपास पहुंच गया है। तो इस कंडीशन में आज किस आप किसे ब्लेम करेंगे, यानी कि आपका जो पैसा है वो आपसे छीन लिया गया है, तो आप क्या कहेंगे इसको। लेकिन अगर हम वन कॉइन की बात करें तो यहाँ पर आपने जो 2015 में जो रेट था उस आज की डेट में जो रेट है, आप कार खरीद रहे हैं उससे जो है मैक्सिमम रेट है, यानी कि बढ़ा हुआ रेट आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए आपको क्या डिसीजन लेना है ये आप वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए। मैं आप पर डिसीजन छोड़ता हूँ कि आप मुझे क्या फीडबैक देते हैं, ताकि मैं इसी टाइप की और इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाता रहूँ। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो में कुछ अच्छा लगा है, कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली इसी तरह की नई वीडियो के नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाएँ।